तो यहाँ हम बेसिकली वो केसेस डिस्कस कर रहे हैं जिसमें हमें बोलता है कि एक चार्ज है जो कि एक क्यूब के सेंटर पे रखा है, या वो चार्ज जो है वो बॉडी के कोने पे रखा है, क्यूब के कॉर्नर पे रखा है, चार्ज अगर एज के कोने पे, एज के बीचों बीच रखा है, या फिर फेस के सेंटर पे रखा है। तो हमसे इन केसेस में पूछता है किसी भी एक फेस से जाने वाला फ्लक्स बताओ या पूरे क्यूब से जाने वाला फ्लक्स बताओ, इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। तो उसको अपन सीखेंगे कैसे डील करते हैं, एक एक करके सारे केसेस अपन डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले केस में हमें जैसे क्वेश्चन पूछता है कि अगर एक क्यूब है हमारे पास और उस क्यूब के बीचों बीच एक, एक चार्ज क्यू रख दिया हमने, तो उस पूरे क्यूब से कितना फ्लक्स जा रहा होगा, first part of the question है। और सेकेंड पार्ट ये कि किसी भी एक फेस से कितना फ्लक्स गुजर रहा होगा, कोई भी एक फेस अपन उठाएँगे उससे कितना फ्लक्स गुजर रहा होगा, इसको देखते हैं। तो सिंपली गॉस लॉ अगर अपन लगाएँ तो गॉस लॉ ये बोलता है कि भाई किसी भी क्लोज सरफेस की वजह से जो भी फ्लक्स उसमें से जाता है उस पूरी सरफेस में से, उसको लिखते हैं क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो फर्स्ट पार्ट का अपन आंसर कर सकते हैं, net flux through the cube will be charge enclose upon epsilon naught. तो कितना चार्ज फंसा है, क्यू ही फंसा है, राइट। तो Q upon epsilon naught first part का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट में जैसे हमसे पूछता है कि कोई भी एक फेस से कितना फ्लक्स जा रहा है, मान लो मैंने इस फेस को कंसिडर किया, तो क्वेश्चन में पूछता है इसमें से कितना फ्लक्स जा रहा होगा। तो यहाँ पे सबसे फायदेमंद चीज है कि सिमेट्री, ये जो चार्ज है इस बॉडी के बीचों बीच रखा है, तो हम ये बोल सकते हैं सिमेट्री से कि सारे फेसेस में से बराबर फ्लक्स गुजर रहा होगा, क्योंकि सारे ही फेस सिमेट्रिक हैं एक दूसरे के, राइट। तो हम ये बोलेंगे किसी भी एक फेस से जाने वाला फ्लक्स पूरे फ्लक्स का वन बाय सिक्स होगा, क्योंकि इसमें छह फेस हैं, तो जो टोटल फ्लक्स है वो छह फेसेस में डिवाइडेड है, तो किसी एक फेस से कितना जाएगा, one by six of total flux. तो अपना आंसर हो जाएगा Q, sorry phi through any one face will be one by six of total flux, which is Q upon epsilon naught. तो सेकेंड पार्ट का हमारा आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। देन इस नेक्स्ट पार्ट में हमें जो बताता है कि जो एक चार्ज है वो अब की बार बॉडी के कोने पे रखा है, बॉडी कॉर्नर पे रखा है, और बोलता है इस वाले क्यूब से अब बताओ कितना फ्लक्स जा रहा होगा। तो सबसे पहले हमको गॉस लॉ क्या बोलता है, सिमेट्रिक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, या फिर जो आपका क्लोज सरफेस है वो चार्ज को सिमेट्रिकली बंद करना चाहिए। तो यहाँ पे अपन देख सकते हैं कि जो क्यूब है वो उस चार्ज को कंप्लीटली बंद नहीं कर रहा, क्योंकि यहाँ पे चार्ज है कोने पे रखा है। तो इसको अगर बंद करना है तो आप इमेजिन करोगे कि यहाँ पे हमको और भी क्यूब्स ला के रखने पड़ेंगे। जैसे ऐसे रख देंगे अगर, तो ये ऊपर का फेस कवर हो जाएगा, फिर उसके साइड में अपन रख सकते हैं, फिर ऐसी नीचे अपन रखेंगे। तो इस तरीके से जब मैं तीन क्यूब और ऐड करूँगा तो हमें दिखेगा कि इन चारों के बीच में, इस तरफ में फेस के बीच में वो चार्ज अब आ गया है। मतलब मुझे सामने से भी चार डब्बे लेके और लगाने पड़ेंगे। तो टोटल हम बोल सकते हैं आठ डब्बों के बीच में वो जो चार्ज है बीचों बीच आएगा आठ डब्बों के, राइट। तो आई होप आपको समझ आ रहा होगा। ऐसे करके और भी बॉक्सेस अपन को बनाने पड़ेंगे जिससे हम बोल पाएँगे कि ये चार्ज अंदर फंसा हुआ है, ठीक है। ऐसे करके अपन सोच सकते हैं आठ डब्बों के बीच में चार्ज फंसा मिलेगा। तो अगर हम बोलें कि टोटल आठ डब्बों में से एट क्यूब्स में से टोटल फ्लक्स कितना जाएगा? जब आपने चार्ज को पूरा फंसा दिया बीचों बीच तो Q upon epsilon naught flux जाएगा। तो आठ क्यूब में से क्यू अपॉन एप्सिलॉन जा रहा है तो एक क्यूब में से कितना जाएगा? वही हमारे क्वेश्चन का आंसर है। तो एक क्यूब में से कितना जाएगा? तो आप लिखोगे Q upon eight epsilon naught, right. तो ये इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगेन इस सवाल में हमसे पूछता है कि अब की बार अगर चार्ज को हमने एज के सेंटर पे रखा, जो किनारा होता है उसको एज बोलते हैं, और उसके बीचों बीच होता है अपना एज सेंटर, तो वहाँ पे अगर चार्ज को रखा है तो उस केस में फ्लक्स कितना जाएगा इस एक क्यूब में से। तो उसको सोचने के लिए हम इसको पहले कॉपी कर लेते हैं। अब हमको ये चीज सोचनी है कि इस क्यूब में इस चार्ज को अपन को ऐसा करके बंद करना है कि हर तरफ से वो बंद हो जाए। तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, ऊपर एक क्यूब ला के रख देंगे ऐसा। अब देखो, अब ये जो चार्ज है अब इन दोनों क्यूब के फेस के बीच में आ चुका है। ऐसी करके मुझे इस तरफ एक और क्यूब लगाना पड़ेगा और नीचे की तरफ भी एक क्यूब लग जाएगा। तो ऐसे करके हम बोल सकते हैं जब हम इसके ऊपर तीन क्यूब्स लगाएँगे तब ये बीचों बीच पैक हो पाएगा। तो हम ये बोल सकते हैं इसको कंप्लीटली बंद करने के लिए हमें चार क्यूब्स की जरूरत है। तो उस चार क्यूब्स में से कितना फ्लक्स जाएगा, अपन बोल सकते हैं फोर क्यूब्स में से टोटल फ्लक्स जाएगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो एक क्यूब में से कितना जाएगा भाई, तो वो हो जाएगा Q by four epsilon naught. तो ये इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। तो इस सवाल में हमसे पूछा है कि एक चार्ज जो है वो फेस के सेंटर पे रखा हुआ है, तो इस अकेले क्यूब में से कितना फ्लक्स गुजरेगा। तो इसको समझने के लिए फिर से हमको क्या करना पड़ेगा, इस चार्ज को कंप्लीटली बंद करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं सोच सकता हूँ ऊपर से अगर एक डब्बा ला के रख दूँ तो ये चार्ज कंप्लीटली पैक हो जाएगा इन दोनों बॉक्सेस के बीचों बीच। तब हम बोल सकते हैं उन दोनों बॉक्सेस में से टोटल फ्लक्स कितना जाएगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो एक बॉक्स में से उसका आधा हो जाएगा, तो अपन बोल सकते हैं दो बॉक्सेस में से, दो क्यूब्स में से Q upon epsilon naught flux जाता है, तो एक क्यूब में से कितना जाएगा भाई, तो वो हो जाएगा Q by two epsilon naught. और वही इस सवाल का सही जवाब होगा। इसमें थोड़ा एडवांस लेवल अगर अपन जाते हैं तो हमसे ये भी पूछ सकता है किसी एक फेस से जाने वाला फ्लक्स कितना होगा ये बताओ। तो उस केस में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा एक बार आप ट्राई करो। उसका हिंट अपन ऐसे बोल सकते हैं कि ये चार्ज जिस ऊपर वाली सरफेस पे रखा होगा उस सरफेस में से जीरो फ्लक्स जा रहा होगा, क्योंकि ये चार्ज की वजह से जो भी फ्लक्स जाएगा वो जैसे सरफेस ये है और चार्ज ऐसा रखा हुआ बीच में, तो सारा फ्लक्स ऐसे निकल जाएगा, इसके थ्रू तो कोई गुजरेगा ही नहीं। तो इस, इस वाली फेस से, ऊपर वाली फेस, फेस से जो अपना फ्लक्स है वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा ये जो साइड वाली चार फेसेस है, ये वाला, ये वाला एंड ये वाला, इन चारों से बराबर फ्लक्स जाएगा ड्यू टू सिमेट्री, राइट। और नीचे वाले फेस से कुछ अलग फ्लक्स जाएगा। तो अपन ये बोल सकते हैं जो टोटल फ्लक्स है Q upon two epsilon naught जो इस क्यूब में से जा रहा है वो डिवाइडेड है four times the flux through the, uh, कंजी, uh, क्या बोलना चाहिए, कंजिक्यूटिव फेस बोल सकते हैं, मतलब ये बाजू वाली जो इसके टच में ही है एकदम, ठीक है। तो कंजिक्यूटिव फेसेस, प्लस एक जो आएगा flux through the bottom face. Bottom face बोले तो इस वाले की मैं बात कर रहा हूँ, जो सबसे नीचे अपना क्यूब रखा है उसमें क्यूब का फेस है, उसमें से कितना फ्लक्स जाएगा उसको मैंने बॉटम बोल दिया, और ये बाजू वाली जो फेसेस है इनको मैंने कंसेक्यूटिव फेसेस बोल दिया। तो अगर हमें ये चीज पता चल जाए तो हम ये निकाल पाएंगे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इसको एक बार आप लोग ट्राई करो और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना कि इसका आंसर क्या आता है। So that's all for this video.